आज मैं आपके लिए बिल्कुल ही सिंपल वे में बिना कोई अवन का यूज़ किए या फिर हैंड बीटर का यूज़ किए या बिना मैदा के सिंपल mango Rawa cake की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel Hunger Kitchen. देखिए, जब भी मैं शेप करने जाती हूँ ना कोई केक को तो मेरा शेप ही बिगड़ जाता है, पता नहीं मैं क्यों कंफ्यूज रहती हूँ। चलिए छोड़िए, चलिए अब नया प्रोसेस शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने बड़ा सा एक कढ़ाई दे दिया है और कढ़ाई में मैं ढेर सारा नमक दे दूँगी। तो ये जो नमक है ना, मैं इसे एनी टाइम यूज़ करती हूँ इसी तरह के डिशेस बनाने के लिए। तो देखिए, नमक यूज़ करते करते इसका कलर एकदम ब्राउन हो गया है। तो इसे मैं अब गरम करने के लिए रख दूँगी। जैसे अवन प्रीहीट करते हैं ना, तो इसे नमक को भी हमें प्रीहीट करना पड़ेगा। तो जब तक नमक गर्म होता है तब तक हम जो केक का प्रोसेस है वो शुरू करते हैं। तो आज मैंने यहाँ पे बिल्कुल ही सिंपल वे में मिक्सर ग्राइंडर पॉट का यूज़ किया है, क्योंकि मिक्सी तो हर एक के घर में होता ही है। तो इसमें मैंने सूजी दे दिया है। सूजी यहाँ पे मैंने डेढ़ कप जैसा यूज़ किया है। तो सूजी से केक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और हेल्दी भी है सूजी। तो इसमें मैंने दो आम दे दी हैं, पके हुए आम गुठली निकाल कर। तो इसमें थोड़ा सा नमक दे दूँगी, क्योंकि मीठा में अगर नमक पड़ता है ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। और आधा कप जैसा रिफाइंड ऑयल दे देंगे। तो आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं, घी भी यूज़ करते हैं, कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पे अभी मिल्क पाउडर का यूज़ किया है। तो मैं यहाँ पे पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करूँगी। तो तीन चम्मच जैसा मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर दे दिया है। अगर केक पूरा ही मिल्क पाउडर या फिर दूध यूज़ करके बनाया जाए ना, केक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। यहाँ पे चीनी स्वाद अनुसार, तो आप जितना मीठा खाना पसंद करते हैं उसी अंदाजे से चीनी दीजिएगा। और यहाँ पे मैंने एक कप जैसा दूध यूज़ किया है। अब देखिए, मैंने एक कप बेकिंग सॉरी एक चम्मच बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा बेकिंग सोडा। तो आप बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, सोडा एकदम कम दीजिएगा। चलिए अब केक टिन रेडी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एकदम वाइट पेपर जो होता है उसे इसी शेप का काट लिया है और नीचे यहाँ पे मैंने बटर चारों तरफ लगाकर थोड़ा मैदा भी छिड़क दिया है। तो आपको बटर पेपर लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी प्लेन वाइट पेपर लेने से चलेगा। तो अच्छी तरह से आप इसे चारों तरफ से तेल लगाकर इस तरह से शेप करके काट के लगा दीजिएगा। और जो मैंने बैटर देखिए बनाया है, ठीक इसी कंसिस्टेंसी का बैटर होना चाहिए। तो हम जो मिक्सर ग्राइंडर पॉट में जो बैटर लगा हुआ था सभी को अच्छी तरह से यहाँ पे दे देंगे।
देखिए अभी जो एक फोक की मदद से हम जो बबल्स है इसे हमको निकाल देना है तो अच्छी तरह से हम मिला देंगे और थोड़ा टैप टैप कर लेंगे। तो चलिए अब इसे सजाने की बारी आ गई। तो अब फिर से मैं कंफ्यूज हो जाऊंगी तो मैं इसे कैसे सजाऊं, पता नहीं मैं क्यों कंफ्यूज हो रहती हूँ सजाने और कभी केक काटने में। तो चलिए जैसे तैसे मैंने इसे सजा दिया, तो आप अपने आपको जैसा पसंद है वैसे ही सजाइएगा। तो कुछ चेरी मेरे पास पड़े हुए थे तो मैं सोचा मैं इसी से सजा दूँ थोड़ा, इसको भी थोड़ा ब्यूटी पार्लर की ज़रूरत है। तो अभी नमक गर्म हो चुका है तो उसमें हम धीरे से केक टिन को रख देंगे। और टेम्परेचर एकदम लो टू मीडियम में आप रखिएगा। इसे हम अभी ढककर 25 मिनट मिनट के लिए पका लेंगे। देखिए ठीक 25 मिनट के बाद अभी देखते हैं केक बनकर तैयार है कि नहीं। तो मैंने यहाँ पे एक टूथपिक की मदद से हम चेक कर लेंगे ये पका है कि नहीं। देखिए टूथपिक में कुछ भी नहीं लगा है, इसका मतलब ये अच्छी तरह से पक चुका है। देखिए मैं फिर से आपको दिखा दे रही हूँ। देखिए एकदम साफ आ रहा है टूथपिक, इसका मतलब ये अच्छी तरह से पक चुका है। तो केक एकदम ही बहुत ही फ्लफ़ी बना है, तो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लग रही है please like share and subscribe कीजिएगा।
तो मैं आपको ये गरम गरम ही काट कर दिखा रही हूँ। तो देखिए मेरा कन्फ्यूज़न फिर से स्टार्ट हो गया है। तो मुझे पता नहीं क्यों कंफ्यूज सी रहती हूँ कैसे काटूँ, और इतना गरम है मैं इसे अच्छी तरह से हाथ में उठा भी नहीं पा रही हूँ। पर फिर भी ये केक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो आप ज़रूर से इसे घर में बनाइएगा और मुझे कमेंट कीजिएगा आपको कैसा लगा। देखिए किस तरह फ्लफ़ी बना है एकदम। So thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.